कल क्या कुछ हुआ है अंतर्राष्ट्रीय बाजारों में, पूरी डिटेल लेकर मेरे सहयोगी दीपांशु इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में जुड़ चुके हैं। Deepanshu, truly thank God it's Friday, good morning आज कह सकते हैं।
Absolutely finally आज तो डेफिनेटली गुड मॉर्निंग और हमारे कलर रेड होंगे बट बाजार का मूड डेफिनेटली ग्रीन है आज और बहुत ही बढ़िया मूड में बाजार आपको दिख रहे हैं।
मूड ग्रीन है, राइट, करेक्ट,
फाइनली हमने देखा है कि एक अच्छी रैली अमेरिकी बाजार में बनती हुई दिखी है। यूजुअली वैसे अगर आप देखेंगे तो डाउ पाँच दिनों से ऊपर जा रहा है, पर वो फीलिंग नहीं आती है कि पाँच दिनों से ऊपर जा रहा है, क्योंकि इतनी ज्यादा वॉलेटिलिटी होती थी।
वॉलेटिलिटी है।
निचले स्तरों से आप देखते थे खरीदारी आती थी, फिर गिरते थे, फिर खरीदारी आती थी। बट कल का ट्रेडिंग सेशन इसके विपरीत रहा, क्योंकि कल शुरुआती खरीदारी से हुई और फिर बाजार ने स्ट्रेंथ बिल्ड करती रही। तो अच्छी स्ट्रेंथ के साथ आपने देखा पाँच सौ से ज्यादा अंकों की रैली डाउ में आती हुई दिखी। इसकी वजह से आज सुबह एशियन बाजारों का मूड अच्छा है और ब्रॉड बेस्ड रैली थी अमेरिकी बाजारों में अगर आप देखें, क्योंकि S and P 500, Nasdaq दोनों दो परसेंट ऊपर गए हैं। IT की लीडरशिप थी, Russell2000 में दो परसेंट से ज्यादा की तेजी देखी है। तो पार्टिसिपेशन बहुत अच्छा था। ऐसे ही नहीं कि सिर्फ एक या दो सेक्टर से जिसकी वजह से बाजार ऊपर गए, ओवरऑल बाजारों की तरफ से पार्टिसिपेशन बढ़िया बनते हुए दिखा और इसलिए हमने अमेरिकी बाजारों में कल अच्छी रैली देखी और उसी का इंपैक्ट आप देख रहे हैं कि आज सुबह भी बाजार बढ़िया मूड में दिख रहे हैं एशिया के। अगर आप देखें कुछ इंडिविजुअल फैक्टर्स कल की रैली में, तो IT stocks के तरफ से ऑफकोर्स हमने लीडरशिप आती हुई देखी, पौने तीन परसेंट ऊपर Nasdaq आपको आते हुए दिखा है, तो वहां पर डेफिनेट स्ट्रेंथ थी बाजार में। Apple, Amazon, Alphabet और साथ ही Meta, इन सभी शेयर्स में दो से चार परसेंट का उछाल आते हुए दिखा, इन्होंने लीडरशिप दिखाई। Twitter में छह परसेंट की तेजी है, क्योंकि इलॉन मस्क साहब अभी भी Twitter की डील करने जा रहे हैं। कुछ रिपोर्ट्स आ रही हैं कि वो फंडिंग थोड़ी चेंज करेंगे, इक्विटी कंपोनेंट इसका थोड़ा चेंज करेंगे, बट जब बड़ा इंडिकेशन है कि इलॉन मस्क साहब अभी भी इसको खरीदने में इंटरेस्टेड हैं, तो वहां पर भी छह परसेंट का उछाल आया। सेमीकंडक्टर स्टॉक्स में आपने अच्छा एक्शन देखा। रिटेल शेयर्स जहां पर काफी भारी पिटाई हुई है पिछले कुछ दिनों से, वहां पर बढ़िया एक्शन था। एक दो कंपनीज के बढ़िया नतीजे आए जिसकी वजह से उनके शेयर्स में तेजी दिखी और हमने देखा कि बाकी रिटेल स्टॉक्स में भी अच्छी खरीदारी आती हुई दिखी। साथ ही क्रूज और होटल स्टॉक्स में भी आपने अच्छा एक्शन देखा जो रीओपनिंग थीम के मेजर कंपोनेंट हैं। तो ओवरऑल एक बढ़िया ब्रॉड बेस्ड रैली अमेरिकी बाजारों में आती हुई दिखी, जिसकी वजह से मूड सुधरा हुआ है। डेटा पूरे हफ्ते ही आता रहा है। आज भी अगर आप देखें पर्सनल स्पेंडिंग और पर्सनल कंजम्पशन, ये दोनों डेटा आने वाले हैं और इंपॉर्टेंट रहेंगे अगेन फेड पॉलिसी से पहले और दिखाने के लिए कि इन्फ्लेशन के बावजूद किस तरह का एक्शन यूएस कंज्यूमर में हो रहा है इस समय, तो वहां पर भी बाजार की नजर रहेगी। यूरोप कल हमने देखा अच्छा एक्शन था, आ, आधे से डेढ़ परसेंट ऊपर यूरोप के बाजार बंद हुए, तो वहां से भी अच्छे ही संकेत आपको आते हुए दिखे। और कल जब हमारे बाजार बंद हो रहे थे तो डाउ फ्यूचर्स एकदम सपाट थे, उसके सामने अगर आप देखें तो ये जो पाँच सौ पॉइंट की रैली आई है डेफिनेट एक पॉजिटिव मानी जा सकती है।
रखनी है आपको नजर कच्चे तेल पर, बिकॉज यहाँ पर देखिए अगेन यूएस ही एक की फैक्टर है जिसकी वजह से तेल ऊपर गया है, बट काफी तेजी से ऊपर गया है। कल तीन साढ़े तीन परसेंट की तेजी थी और आज सुबह भी आप खरीदारी देख रहे हैं तो 117 के पार ब्रेंट है, 114 के पार डब्ल्यूटीआई है। दो महीने की ऊंचाई पर आपको तेल आते हुए दिख रहा है। एक बार फिर से डिमांड बढ़ने के संकेत आपको आ रहे हैं और साथ ही हम देख रहे हैं कि अमेरिका में लॉन्ग वीकेंड है, समर सीजन है, तो ड्राइविंग सीजन काफी ये माना जाता है यूएस में, तो आप देखेंगे कि वहां से जो इंटरनल उनकी डिमांड है वो काफी हाई रहने वाली है। ऑलरेडी जो वो प्राइसेस हैं वो लाइफ हाई पर हैं, बट और भी डिमांड रहने वाली है इस समय, तो उसकी वजह से भी एक थोड़ा सेंटिमेंटल बूस्ट यहाँ पर आते हुए दिखा है। बाकी चीन की मांग और जो बाकी फैक्टर्स हैं सप्लाई रिलेटेड वो तो कच्चे तेल पर चल ही रहे हैं, बट ये काफी तेजी से बढ़ा है क्योंकि कुछ समय हाँ। पहले सौ डॉलर पर था ब्रेंट, तो वहां से देखिए सत्रह परसेंट की तेजी आपको तेल में आती हुई दिख सकती है पिछले कुछ हफ्तों में, और इसलिए दो महीने की ऊंचाई पर ये दाम आपको दिख रहे हैं। बात करेंगे गोल्ड की, एकदम रेंज में रहा है, चांदी एकदम रेंज में रही है। बेस मेटल्स में आपने फिर से दबाव आते हुए देखा है। हमने देखा कि निकल, एल्यूमिनियम, जिंक इन सभी पर पिछले कुछ दिनों से गिरावट है। एग्री कमोडिटीज में भी सुस्ती है, सोया के दाम भी आपको गिरकर दिखे हैं और डॉलर इंडेक्स भी थोड़ा सुस्त हुआ है। कल रिबाउंड हुआ था, एक सौ दो के पार आया था, अब वापस आप देख रहे हैं एक सौ दो के नीचे ही है। तो ओवरऑल जो बाजार का मूड माहौल है वो बहुत ही बढ़िया है। पांच दिनों से अमेरिकी बाजारों में अच्छा एक्शन है, डाउ में पांच दिनों से तेजी दिख रही है और कल फाइनली एक कन्विंसिंग अप मूव आई है जहां तक डाउ का सवाल है।
बिल्कुल दीप, शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, पूरे ग्लोबल अपडेट्स रखने के लिए।